नमस्कार दोस्तों करफेवरूं जो में आप सभी का स्वागत है आज हम बनाएंगे नीबू की खटी मिठी स्पाइसी चट्नी तो आए शुरू करते हैं करीबन 500 ग्राम नीबू है कागजी नीबू पतले चील के वाला इसको हम पानी गरम करके उसमें डाल के मुलाइम कर लिय बीज नहीं रहना चाहिए बीज रहने पर उसका स्वाद करवाल आ जाता है और यह करीब 200 ग्राम चीनी एक चमत लाल कुटी ही लाल मिर्च है एक चमत जीरा पॉडर एक चमत उजला नमक एक चमत काला नमक एक चमत चाट मसाला थोड़ी सी हीन तो सबसे पहले हम इस जार मे बुको पीस लेगे दोबार करके इस चला लेगे इस तरीके से सब पीस दिया है में इसको हूँ कराही में डाल दीए इस तरीके से इसको हूँ थोड़ी देख गूंड लेते हैं नीवो भी ऐसे सभी चीज के लिए फायदे मंद है और विटामिन चीज से भरपूर है यह पाचल सक्ति का काम करता है कि खाने में बहुत टेश्टी लगता है किसी नम चीनी डाल देते हैं अब घूर में बना सकते हैं अगतभी पूर्चनी दौनां में बनेगा फ्लेम को कम कर दिया है धीरे धीरे चीनी नीबु में के पानी छोड़ेगा तो उसमें पकेगा यह खाने में बहुत ही अच्छा लगता है चटपटी पांच मिनेट में बस बन गाएगा दिखे धीरे धीरे सब चीनी इसमें भूल गया है साड़ा चीनी इसमें भूल गया है यह दो साल पांप साल तक खड़ात नहीं होगा आप इसे बाहर में ही रखिए जितना पुराना होगा उतना पाचक का काम करेगा देखे सब चीनी मेल्ट कर गया है तो इसको हम पकने देते हैं इसमें एक चुटकी हिंग डाल देते हैं और यह जो सब मसाला रखे हैं सब इसमें डाल देते हैं अब यह दिरे दिरे इसको पकाना है पक जाने के बाद इसको ठंडा करके सुखी जार में रखिएगा पानी से बचाना हूँ महिंगे हुए चम्मत से कभी अचार को चटनी को नहीं निकालना है सब चीनी मेल्ट हो गया है मसाला भी इसमें इसको पकने देते हैं जब भी आप भी अपने घर में बनाइए तो नीबू को थोरा उसका कड़वापन निकालने के लिए गड़म पानी में डालके फोर दीजिए उसके बाद उसको छानके निकालके धूप में सुखा लिजिए तब कट करके उसका सारा बीज निकाल लिए देखिए कितना सुन्दर इसका कलर है और ये एक सब्ता के बाद खाने लाइक होने का जब इसमें पूरा चीनी भींगेगा हम गैस को बंद कर देते हैं निबू का खटा मिठा और स्पाइसी चटनी बनके तयार हो गया है आप इसे आठ दिन के लिए रख दीजेगा आठ दिन के बाद इसको खाना है तो और टेस्टी लगेगा इसमें रस से पूरा निबू का करवापन निकल जाएगा अगर ये वीडियो मेरा पसंद आया होग तो आप लाइक करें सेयर करें सब्सक्राइब करना न भूलें और कमेंट भी करें फिर मैं अगले बेंजन के साथ मिलूंगी थैंक्स